कोरोना संक्रवन से जहां एक और पूरा देश थर्राया हुआ है वहीं लागडाउन के चलते जीवन मुश्किल में हैं इसी मुश्किल के दोरान शहर के सामाजी के लोग मदद का हाथ बढ़ा रहे हैं आज नीमच के सवाज सिवी यश्वंत बंसल ने प्रधानमंती रहत कोश में पचास हजार रुपे का एक चेक पुलिस अधिक्षक मनोज राय को सोपा और उन्हें कहा कि इस रुपे को आम लोगों की मदद में लगाये जाएं वही दूसरी तरफ अगरवाल पंचाद भहन ने अपने बीस कमरे पुलिस कर्मियों के ठेरने के लिए दिये ये कमरे तब तक पुलिस प्रशाशन के पास रहेंगे जब तक लागडाउन चलता रहेगा प्रधान मंतरी रहात कौश में अगरवाल पंचाद भहन समीती बारादरी दोरा दिया गया है ये अभी हमारे देश में पूरे विशुमें एक महामारी फैली होई है कोरोना और ये जो महामारी है ये पूरी मानो जाती के लिए खतरा भनी होई है तो हमें लगा कि हमें इस लड़ाई में जंग में हमें इसमें पूरा हमारा जो भी हम योगदान दे सकते हैं वो देना चाहिए यानि ये वक्त अभी चुप बेठने का घर बेठने का या अपना हाथ बचाने का नहीं है जितना हो सके अगर कोई आदमी दस रुपे देना चाहे एक हजार देना चाहे वो दे परिवार की ओर से 51,000 रुपे का चेक देना चाह रहे हैं आज अभी कार्याले मेरे आए और उन्हें ने एक चेक दिया है 51,000 का कोरोना वाइरस से देश को लड़ने के लिए जिन आवश्यक्ताओं की जरूरत है आज उन्होंने स्विच्छा से चेक दिया है उनकी मैं बहुत संसा करता हूँ साथ हे उनके द्वारा जो अगरवाल समाज की धर्मशाला है जिसमें 20 कमरे हैं स्विच्छा से उसको भी उन्होंने पुलिस के अधिकारी कर्मचारी जो ड्यूटी रथ हैं उनको अगर वहाँ पर रुकने की कोई आउसकता हो तो उसके लिए उन्होंने दिया है मैं चाहूंगा कि इस तरह से जो समाज सेवी हैं जो प्यक्ति हैं सब लोग आगे आएं और आगे आकर इस तरह के मुहिम में सामिल हो जिससे हम लोग कोरोना वाइरस के इस महामारी का डट कर मुकाबला कर सके वाइस साफ इंपी के लिए मुश्ताक अली शाग की रिपोर्ट